नमस्कार फ्रेंड्स, Planet Hub चैनल में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत है। और इस बार सब्जेक्ट रहेगा पंद्रह दस से पंद्रह ग्यारह बर्थ Faladesh पंद्रह सात से लेकर पंद्रह आठ टू थाउजेंड ट्वेंटी टू, जिनका भी बर्थ जन्म पंद्रह दस से लेकर पंद्रह ग्यारह के बीच में हुआ है, चाहे वो कोई भी जेंडर हो, स्त्री हो, पुरुष हो, बच्चे हो, स्टूडेंट हो, व्यापारी वर्ग हो या जॉब वाले व्यक्ति पर्सन हो, कोई भी हो, कोई भी राशि हो, आपकी जन्म की राशि आपकी मीन है, मेष है, वृषभ है, वो मायने नहीं रखती। लेकिन आपका जन्म पंद्रह तारीख को हुआ है या पंद्रह दस से लेकर पंद्रह ग्यारह के बीच में थर्टी डेज के अंदर हुआ है, चाहे वो पंद्रह ग्यारह क्यों ना हो, तो ये थर्टी डेज के बीच में जो जन्म हुआ है उनके लिए फलादेश होगा पंद्रह सात से लेकर पंद्रह आठ टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के लिए। ये भी करीबन थर्टी डेज का फलादेश होगा। ये होगा फलादेश सूर्य कुंडली से, सन साइन से। अगर आपका पंद्रह दस से पंद्रह ग्यारह के बीच में जन्म है तो आपकी सन सन आएगी लिब्रा, तुला। तो तुला, लिब्रा, सन एसेंडेड से, सूर्य कुंडली से प्रिडिक्शन थर्टी डेज का होगा। तो यहाँ बात होगी थर्टी डेज की जो आपकी सन साइन से होगी। तो आपकी जो सन साइन है वो है तुला, लिब्रा, और आपका एसेंडेट होता है शुक्र, और वो लग्नेश जाके भाग्य स्थान में बैठेगा। तो ये आपके भाग्य को स्ट्रांग बनाने के लिए अभी आया हुआ है। लग्नेश का जब भी भाग्य स्थान में जाके बैठना होता है तो व्यक्ति पर्सन की जो पर्सनालिटी है वो स्ट्रांग, मजबूत स्थापित होती है और भाग्य के निर्माण के लिए वो सपोर्ट करता है। वो प्लैनेट्स लग्नेश शुक्र खुद भाग्य स्थान में चलेगा। सूर्य और बुध दोनों टेंथ हाउस में, मंगल राहु सप्तम हाउस में, गुरु सिक्स हाउस में, शनि रिट्रोगेट होके वक्री होके चलेंगे अभी यहाँ अक्टूबर तक वक्री ही रहेंगे फोर्थ हाउस में। लेकिन ये वक्री भ्रमण आपके लिए अच्छा साबित होगा क्योंकि आपकी तुला एसेंडेड बैठता है सन साइन से। तीनों हिसाब से कुंडली प्रिडिक्शन की जाती है, एक लगन कुंडली से, एक चंद्र कुंडली से, एक सूर्य कुंडली से।
आपका लगन कुंडली हमको मालूम है नहीं, सूर्य कुंडली और चंद्र कुंडली से मालूम पड़ सकता है कि आपका आने वाला Faladesh प्रिडिक्शन महीने भर का कैसा रहेगा। वो भी नॉट एक्यूरेट पॉसिबिलिटी रहती है, ग्रह सबके अलग अलग रहते हैं, लेकिन मेजोरिटी जो चीज़ें काम करती है वो एक समान काम करती है सब ग्रहों के हिसाब से। तो यहाँ करीबन करीबन सेवेंटी एटी परसेंट तक प्रिडिक्शन सही जाता है, नहीं भी जाता है। हम कोई भगवान नहीं है, एक नॉलेज है, एक शास्त्र है और जिसका हम आपको सर्विंग कर रहे हैं। तो ये बात हो जाएगी अभी थर्टी डेज़ के बारे में। तो गुरु बहुत बढ़िया चल रहे हैं सिक्स्थ हाउस में, और गुरु सिक्स्थ हाउस में चलते हुए खुद टेंथ हाउस को देख रहे हैं। तो अभी ऐसा बोला जाएगा कुछ न कुछ मूवमेंट आपके बिजनेस के अंदर प्रोग्रेसिव होगी। अगर कुछ समझो कि आप प्रोग्रेसिव कामकाज से जुड़े हुए हैं, कुछ न कुछ आप इनोवेशन करते हो, तो आपको यहाँ कोई इनोवेशन दिखेगा काम के अंदर, कोई नए कस्टमर दिखेंगे, नया आपको आइडियाज़ व्यूज़ आएंगे अपने बिजनेस को डेवलप करने के लिए। जॉब के अंदर कुछ इंक्रीमेंट हो सकते हैं, जॉब के अंदर कुछ न कुछ आपकी सैलरी में बढ़ावा हो सकता है, सैलरी आपकी बढ़ सकती है, या नई जॉब के लिए आपको अपॉर्चुनिटीज़ आपके पास आ सकती है, तो आप नई जॉब में भी जा सकते हो। तो यहाँ जो बात होगी, गुरु की जो नज़र है वो यहाँ अभी गोचर के सूर्य और बुध के ऊपर गिर रही है और शुक्र खुद भाग्य स्थान में है। तो ये दोनों जो पॉसिबिलिटी है दोनों प्लैनेट्स की या तीन प्लैनेट्स की, वो आपके भाग्य को एक नया रूपरेखा देगी, नया भाग्य को कोई सहारा मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा। वो सपोर्ट के हिसाब से आप अपने काम में कुछ इनोवेशन, कुछ प्रोग्रेस करते हुए पाए जाओगे ये टाइम के अंदर। यहाँ मेन जो बात होगी वो है आपके बिजनेस पार्टनर और लाइफ पार्टनर के बारे में। यहाँ अभी भी आपकी सप्तम स्थान के अंदर मंगल राहु की युति चल रही है। तो ये <clears throat> सॉरी ये मंगल राहु की युति आपके सप्तम स्थान को पूरा बिगाड़ के रखा है। तो अभी आपको थोड़ा अलर्ट होके चलना है। लंबे टाइम से करीबन अप्रैल के आसपास से ये सब मूवमेंट चालू हुई है। बिजनेस पार्टनर, लाइफ पार्टनर से आपके मतभेद, मनभेद बनते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये मतभेद, मनभेद कुछ चरम सीमा तक जा सकते, झगड़ालू स्वरूप ले सकते हैं। इसलिए यहाँ थोड़ा आपको तकेदारी, प्रिकॉशन लेना ज़रूरी हो जाता है।
इसलिए अपने आवेश, गुस्से को कंट्रोल में रखिए। अपनी जो बहादुरी है, ताकत है, वो आप घर में मत दिखाइए, जो भी दिखानी है वो बाहर दिखाइए। यहाँ ताकत दिखाने से उल्टा नुकसान आपको होने वाला है, इसलिए यहाँ ताकत आपकी चलने वाली नहीं है। इसलिए जितने भी पंद्रह दस से पंद्रह ग्यारह के बीच में जो बर्थ है, जन्म जिनका हुआ है, चाहे वो आप स्त्री हो या पुरुष हो, आप आंखें, कान, होश, हवास में सुन लीजिए कि आपकी बहादुरी यहाँ चलने वाली नहीं है। आपको संयम, पेशेंस, धीरज रखना है ये टाइम के अंदर। इसलिए यहाँ मूवमेंट ग्रहों की आपको बदनामी दे सकती है, अपयश दे सकती है, आपको बहुत बड़े बदनामी के चक्कर में फंसा सकती है। इसलिए यहाँ थोड़ा संयम, धीरज रखना आपको ज़रूरी हो जाता है। कुछ मूवमेंट ऐसी बनेगी जो आपकी ओल्ड प्रॉपर्टीज़ है उसकी आप खरीदी करोगे, मतलब उसको सेल करके नई खरीदी करोगे, या पुरानी जो है उसको सेल के लिए निकालोगे, या कुछ, तो कुछ मूवमेंट आपकी प्रॉपर्टी के अंदर आप करने वाले हो। अपनी माँ की सेहत का थोड़ा ध्यान दीजिए, उसकी सेहत के लिए आपको थोड़ी तकेदारी रखनी पड़ेगी। आपके दोस्त यार ग्रुप सर्कल के अंदर अभी आपका मन मुटाव हो सकता है, उनसे भी आपके मतभेद, मन भेद, विचार भेद हो सकते हैं। उसके लिए अभी थोड़ा आपको वहाँ भी संयम और काबजी रखनी है। बड़े भाई बहनों से भी अभी थोड़ा मन मुटाव हो सकता है। कुंडली ऐसी अभी चल रही है, इसलिए ये सब बोलना ज़रूरी है। इसलिए आपको थोड़ा वहाँ भी अपना संयम काबू रखना है, अपनी वाणी विलास पे संयम रखना है, अपने आवेश, एरोगेंस, गुस्से पे काबू रखना है। ओवरऑल देखने जाएंगे तो कुंडली काफ़ी अभी बढ़िया चल रही है, कोई इसमें दो राय नहीं है, क्योंकि सिक्स्थ हाउस में गुरु बैठ के खुद आपके कर्मस्थान को देखेगा, ट्वेल्थ हाउस को देखेगा और सेकेंड हाउस को देखेगा। और शनि खुद रिट्रोग्रेड होकर अभी फोर्थ हाउस में चलने वाले हैं। लेकिन, लेकिन यहाँ मेन जो बातें हो रही है वो हो रही है यहाँ मंगल और राहु सप्तम स्थान में बॉडी पे केतु चल रहा है। इसलिए आप जो डिसीजन ले रहे हो, आपका जो दिमाग चल रहा है, आपकी जो मन बोल रहा है, आपकी जो वाणी बोल रही है, वो एक्यूरेट अभी नहीं है। आपने जो डिसीजन लेके रखा है, जो भी कुछ करने का, आप नया भी प्लानिंग करोगे तो वो सोच के करना है, समझ के करना है, हड़बड़ी में कोई काम नहीं करना है। अभी बोलोगे कि यार डेयरिंग कर लेते, कुछ भी कर लेते, नहीं, ऐसे डेयरिंग नहीं होता है। यहाँ आपको नुकसान घाटा भी हो सकता है, क्योंकि अभी यहाँ केतु चल रहा है, गुरु बैठा है, लेकिन यहाँ एक साइड से केतु का भी भ्रमण आपकी बॉडी पे, सप्तम स्थान में राहु का भी भ्रमण चल रहा है। इसलिए चीज़ों को सोच के समझ के प्लानिंग करना है, हड़बड़ी में कोई प्लानिंग नहीं करना। हाँ, आपको सब साइड से सेफ सिचुएशन दिख रही है आपकी दशा, अंतर्दशा सही है, आपका असेंडेंट बहुत सही है, तो ही आप कोई नई चीज़ के अंदर डाइव लगा सकते हो, वो नया नया साहस आप वेंचर कर सकते हो। लेकिन यहाँ सोच समझ के काम करना है, क्योंकि आपको यहाँ ऑलरेडी आपके जीवन में कोई नया पात्र आ सकता है, वो आपको बदनाम भी कर सकता है, आपको बदनामी भी दे सकता है। इसलिए love affair, live in relation, ये सब चीज़ों में सोच समझ के पाँव रखिए, कदम रखिए, क्योंकि कभी भी धोखा हो सकता है आपके साथ। आपको झांसे में लेकर आपके साथ बहुत बड़ी साजिश रख के आपके साथ बहुत बड़ा चीटिंग भी हो सकता है, आपको अपयश बदनामी भी मिल सकती है। ऐसे यहाँ ग्रह गोचर निर्देश कर रहे हैं। सोच समझ के प्लानिंग से काम कीजिए, दिमाग को खुला रखिए, मन को खुला रखिए और अपने होशो हवास को खुला रखिए। ऐसे और के वीडियो लेके आऊँगा, तब तक के लिए नमस्कार।